अब यिना शादी का बहुत अच्छा सीजन चल रहा ब्राइट्स को अ suddenly अपनी सकीन को भूछ जादा केर अने लगती है और वो के एर केर के अंदर अपनी सकीन का सत्या नाश कर बैढ़ते हैं क्योंकि वह जितना जादा अच्छा सोचते हैं उतना ही जादा टैमेज होती रहती ना अपनी स्कीन के लिए इतने एफर्ट सफ लगाते हैं ये इतने स्कीन केर करते हैं लेकिन स्टिल ना हमें वह रिजल्ट नहीं मिलता जो अच्छल में हम डिजर्व करते हैं क्यार हमने तो यह भी लगाया था हमने वो भी लगाया था फिर भी ना स्कीन अच्छी होने के वज़ए और खराब हो रही है तो अगर मैं आपको बताओं कि आपने स्कीन केर के अंदर से विटामिन सी निकाल दो तो आप ट्रस्ट करोगे बिल्कुल भी नहीं अगर मैं आपको बताओं कि विटामिन सी कब नहीं लगाना चाहिए जिससे प्रॉब् कैसे यूज करना चाहिए और कैसे बचना चाहिए अगर आप बिगनर हो विटामिन सी के लिए कि यार अभी अभी ना मैंने ये विटामिन सी लगाना स्टार्ट कर रही हूँ तो ट्राइ करो 5-10 परसेंट के बीच में ही विटामिन सी आप यूज करो सबसे पहले तो पैच के लिए पैटर नहीं है सबसे पहले ना मैं कॉशन बता देती हो कि कब अच्छल में नहीं लगाना चाहिए सबसे पहले गिली स्कीन पर कभी भी विटामिन सी नहीं लगाना चाहिए आपके स्कीन पर रियक्शन होना ही होना है सेकेंड विटामिन सी लगाते ही थूप में न संसिटिव स्कीन के लिए विटामिन सी बिलकुल भी नहीं मना है और सबसे सबसे खास बात है अंडरलाइन कर लो जो विटामिन सी अच्छल में इसलिए यूज करते हैं कि यार मेरे को चार-पांस साल पहले या पेंपल हुआ ता उसका दाग है या फिर कोई पिग्मेंटेशन उसका दाग है तो मैंना ज्यादा मातरा के अंदर विटामिन सी यूज करूंगी या करूंगा तो शायद में भी वो निशान हमेशा के लिए अट जाए यह गलती तो बिलकुल भी नहीं करनी है इससे आपके स्कीन और ज्यादा डैमेज होगी और ज्यादा खराब हो पैच टेस्ट वी से 5 से 10 परसंट के बीच तक उससे जादा आपको उपर नहीं जाना है 5 तो 10 परसंट लगाया आपको अच्छा लग रहा है कि हाया ठीक है मेरे स्कीन इग लोईंग हो रही है तो फिर आप 15 परसंट पे जा सकते हो नहीं तो 10 परसंट पे एक दो बार खतम क नहीं उसकर सकते हो और थर्ड सबसे इंपोर्टेंट कि विटामिन सी जब भी आप लगा रहे हो तो साथ में कोई भी सिरम कोई भी अडिशनल स्कीन केर नहीं डालना है क्योंकि वो आटोमेटिकली आपकी स्कीन को रियक्टी करेगा क्योंकि वो खुद अल्रेडी बहुत से वो खुद अपने साथ में किसी भी तरीके से मिलावत बरदाश नहीं कर पाएगा और आपकी स्कीन और ज्यादा डेंजरिस मोड पे चली जाएगी और ज्यादा आपको पिंपल या फिर इचिनेस इरिटेशन हो सकती है तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो बहुत सिंपल बहुत चोटे तरीके से मैंने समझाया है अगर आप देखना चालते हो मेरे एक ऐसा रिव्यू जिसके अंदर में आपको विटामिन सी फेश वास, विटामिन सी मॉस्चुराइजर और विटामिन सी सिरम का अगर यूज करके बताऊं तो कॉमेंट के अंदर आप येस लिख सकते हो मैं डेफिनेटली वह सेकंड वीडियो लिकर आऊंगी और उसका रिजल्ट भी अपके साथ में शेयर करोंगी और ये वीडियो आपको कैसा लगा है डेफिनेटली आप में को बता सकते हो कॉमेंट करके कि या अच्छा है या फिर कुछ और कुछ लाइक दिस वीडियो ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो मेरा नाम कॉमल है बाई बाई